संयुक्त किसान मोर्चा के ऐलान पर इकतीस जनवरी को देश में डीसी कार्यालयों के का किसान घेराव करेंगे। सीएम भारतीय किसान यूनियन खेती बचाओ के अध्यक्ष जरनैल सिंह मलवाला के नेतृत्व में किसानों ने रतिया में एक बैठक की, जिसमें डीसी कार्यालय के घेराव को लेकर रणनीति तैयार की गई।
तीन कृषि कानूनों को लेकर जिस तरह केंद्र सरकार द्वारा संयुक्त किसान मोर्चा के साथ बैठक हुई थी, उसमें कई मुद्दों पर सहमति भी जताई गई थी। इसी को लेकर जो भारतीय किसान यूनियन खेती बचाओ के सदस्य हैं, उनका कहना है कि सरकार ने उनके साथ वादा खिलाफी की है, जो उनकी मांगे हैं उन्हें प्रॉपर नहीं मान रही, जिसको लेकर वह कल पूरे देश में डीसी कार्यालय का घेराव करेंगे, पुतले फूकेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय किसान यूनियन खेती बचाओ के प्रदेश अध्यक्ष जरनैल सिंह जी मलवाला। उनसे बातचीत करते हैं कि उनकी जो कल विरोध दिवस मना रहे हैं, क्या रणनीति है रहेगी। जरनैल सिंह जी, Haryana News में आपका स्वागत है।
धन्यवाद जी।
हाँ, ये बताएं, कल का जो आपका विरोध प्रदर्शन दिवस मनाया जा रहा है, कारण क्या है इसमें?
सर, जब ये तीन कानून वापस लेने के बाद सरकार ने बाकी हमारी मांगों पर सहमति जताई थी कि हम प्रोसेस वाइज सभी मांगों को मानेंगे, विशेषकर एमएसपी की बात करें तो उस पर एक कमेटी बना के एमएसपी पर खरीद की गारंटी के कानून की ओर बढ़ना था, लेकिन दो महीने पूरे होने को हैं, अभी तक सरकार ने उस, उस ओर एक कदम भी नहीं बढ़ाया है।
जी।
तो हम मान रहे हैं, क्योंकि एसकेएम की जो मीटिंग पंद्रह जनवरी को हुई थी उसमें ये माना गया कि ये वादा खिलाफी है, विश्वासघात किया गया है हमारे साथ सरकार द्वारा, तो उस वादा खिलाफी के खिलाफ पूरे देश में हम आंदोलन कर रहे हैं, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री जी के पुतले फूक रहे हैं और ज्ञापन दे रहे हैं। और अगर ऐसा अभी भी नहीं किया गया, एमएसपी पर आगे नहीं बढ़ा गया, तो एमएसपी को लेकर हम पूरे देश में एक बड़ा आंदोलन फिर से खड़ा करेंगे।
ये एमएसपी की बात रह गई या और भी कुछ रह गया इसमें जो आपकी मांगे हैं?
इनमें सबसे बड़ी बात है कि लखीमपुर खीरी में एक बहुत बड़ा कांड हुआ था, जिसमें हमारे चार किसान और एक पत्रकार भाई शहीद हो गए थे। तो उसमें एसआईटी बिठाई गई थी। एसआईटी की रिपोर्ट आने के बाद पता चला कि ये कोई एक्सीडेंट नहीं था, ये एक बहुत बड़ी साजिश थी। तो इस साजिश क्लियर होने के बावजूद जो उसके मेन जो आ, हमारे केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय कुमार टेनी हैं, वो आज भी अपने मंत्री पद पर बने हुए हैं। उसका इस्तीफा होना चाहिए, उसे बर्खास्त किया जाना चाहिए और कानूनन जो बनती है उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, उसे गिरफ्तार किया जाना चाहिए।
पिछले दिनों भारतीय किसान यूनियन खेती बचाओ की तरफ से एक ऐलान किया गया था प्राइवेट स्कूलों को खुलवाने को लेकर। कल शिक्षा मंत्री ने साफ कर दिया है कि किसी भी सूरत में ऐसे मनमानी से स्कूल नहीं खोले जाएंगे, अगर कोई खोलेगा तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आगे की आपकी रणनीति क्या रहेगी इसको खासकर?
अरे हमारे बच्चों के साथ, हमारे बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है और ये कमाल की सरकार है। लोग मांग करते हैं अपने बच्चे, बच्चों के भविष्य को लेकर और सरकार धमकियां दे रही है। सरकार उनकी बात सुनने की बजाय, सरकार उनकी बात सुनकर उसका समाधान निकालने की बजाय धमकियां दे रही है। अरे हमारे बच्चों के भविष्य से ऊपर हमारे लिए कुछ नहीं है। तो हम आ, बड़ा आंदोलन इसको लेकर करेंगे। इस पूरे प्रदेश में हम स्कूलों को खुलवाएंगे। सरकार की धमकियों से हम डरने वाले नहीं हैं। सरकार इसका कोई ना कोई समाधान निकाले। बसें भर भर कर जा रही हैं, पैलेस भरे हुए हैं, मॉल भरे हुए हैं, वहां पर भीड़ से कोरोना नहीं फैलता, सिर्फ स्कूल से कोरोना फैलता है। तो सरकार की मंशा है कि लोगों को अनपढ़ रखा जाए ताकि आने वाले समय में वो सरकार से कोई रोजगार की मांग ना करे। इसलिए हम इस मामले को लेकर सरकार की धमकियों से डरने वाले नहीं हैं। हम एक बड़ा आंदोलन करेंगे, फिर सरकार जो कार्रवाई करना चाहती है वो कर सकती है।
अभी आपने सुना कि जो भारतीय किसान यूनियन खेती बचाओ के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने साफ कर दिया है कि सरकार की ना तो वो धमकियों से डरने वाले हैं, ना ही पीछे हटने वाले हैं, भले ही वो कल प्रदर्शन की बात हो या स्कूल, स्कूल खुलवाने की। यह तो समय बताएगा अगर आगे किसानों का एजेंडा क्या रहता है। अशोक ग्रोवर, Haryana News, रतिया।